हेलो दोस्तों, amazon pay में मुझे एक नया ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है amazon pay later, जबकि ये ऑप्शन मुझे पहले देखने के लिए नहीं मिलता था। तो चलिए आज हम amazon pay later को एक्टिवेट करके देखेंगे कि क्या हमें कितना लिमिट मिल सकता है इनसे, या फिर हमें कोई भी लिमिट नहीं मिलेगा। Buy now pay later, shop, pay bills और book ticket on Amazon Pay next month at zero cost और इन ई एम आईज। तो यहाँ पे बोला गया है आपको इंस्टेंट क्रेडिट अप टू साठ हज़ार तक मिल सकता है, कोई भी हिडन चार्जेस आपसे नहीं काटा जाएगा और इंस्टेंट वन क्लिक पेमेंट है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो जाएगा और वेलकम ऑफर में आपको 150 तक का कैशबैक मिलेगा अगर आप फर्स्ट टाइम इसको साइन अप करके ऑटो रीपेमेंट को सेटअप करेंगे तो आपको कोई भी O T P, C V V pin नहीं डालना पड़ेगा। ऑल्सो आपको ई एम आई का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है 3 से 12 मंथ के बीच। आपका बैलेंस अगर 3000 से ऊपर है तो आपको ई एम आई का ऑप्शन भी देखने के लिए मिलता है नो कॉस्ट ई एम आई के साथ। तो बात करते हैं साइन अप के लिए आपके पैन कार्ड का नंबर और आधार कार्ड का नंबर और आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर की जरूरत पड़ेगा, उसमें जाएगा ओ टी पी। ऑटो रिपेमेंट का जो फ्यूचर को इनेबल करना पड़ेगा। Then you all set, you can now use Amazon Pay Later. तो चलिए हम साइन अप क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें रिडायरेक्ट किया जा रहा है उस पेज पे। तो यहाँ पे सबसे ऊपर हमें हमारा पैन नंबर और हमारा डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा। डाल के हमको एग्री एंड कंटिन्यू में क्लिक करना पड़ेगा। हमारा वेरीफाई डिटेल्स डन हो चुका है। हमारा डिटेल्स सेम है कि नहीं यहाँ पे वेरीफाई किया जाएगा। यहाँ पे हमें आधार पेज में रिडायरेक्ट कर दिया गया है। यहाँ पे हमें ऑप्शन सिर्फ ओ टी पी बेस मिलता है। यहाँ पे हमें हमारा आधार नंबर फिल करके एग्री एंड कंटिन्यू में क्लिक करना है ओ टी पी के लिए। आपका आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा जो कि हमें यहाँ पे रिसीव हो चुका है। हम उस ओ टी पी को यहाँ पे फिल करके कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। तो देख पा रहे होंगे लास्ट टाइम में हमें जो है सॉरी बता दिया गया है। We regret to inform you that your Amazon Pay Later account has not been approved. We will reach out to you in case of any changes in your account status. तो हमें जो है यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं मिल रहा है Amazon pay later से, जबकि मेरा सिबिल स्कोर उतना भी बुरा नहीं है, फिर भी हमें जो है यहाँ पे कोई लिमिट नहीं मिल रहा है। लेकिन दोस्तों आप फिक्र मत कीजिए, ये जो है बहुतों के साथ होता है। फर्स्ट टाइम जब आप साइन अप करते हैं तो आपको जो है कुछ भी लिमिट नहीं दिया जाता है, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद 15 से 30 दिनों के बाद आपको जो है एक अच्छा लिमिट देखने के लिए मिलता है आपकी Amazon pay later में। तो बाकी दोस्तों मुझे तो यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं मिला। मुझे जैसे ही यहाँ पे कोई नया अपडेट देखने के लिए मिलता है तो मैं कोशिश करूंगा आपको भी इसके बारे में जानकारी देने के लिए। आपको भी Amazon pay later में कोई लिमिट मिला है या आप भी लेना चाहते हैं लिमिट तो हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। See you in next video.